नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार Hindi tech Masala YouTube channel में। दोस्तों अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूजर हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल एंड इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल का जो internet data होता है वो जल्दी ख़त्म हो जाता है तो कैसे आप बचत कर सकते हैं अपने internet data का। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे Hindi tech Masala YouTube channel पर नए हो तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। दोस्तों हम आगे भी अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसे नॉलेजेबल कंटेंट अपलोड करते रहते हैं और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल का जो internet data होता है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है और आपको एक ही जी बी मिलता है, लेकिन आपका डाटा जो होता है एक जी बी एक से डेढ़ घंटे के अंदर अंदर ख़त्म हो जाता है और अपने एक जी बी डाटा को पूरा दिन तक कैसे चलाना है आज की इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो इस वीडियो के अंदर आपको मैं एक से दो सेटिंग बताऊंगा जिसकी मदद से दोस्तों अगर आप सेटिंग को ऑन कर लेते हो अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर तो दोस्तों आपका जो एक जी बी इंटरनेट डाटा होता है वो पूरा दिन चलेगा, चाहे इंस्टाग्राम चलाओ, चाहे फेसबुक चलाओ, चाहे व्हाट्सअप चलाओ। दोस्तों आपका जो एक जी बी डाटा होता है वो पूरा दिन चलेगा। कैसे चलेगा मैं आपको आगे वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक जी बी डाटा इंटरनेट चलाने के लिए पूरा दिन आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। आप दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना, अगर आप वीडियो को स्किप कर करके देखोगे तो आप बिल्कुल भी नहीं समझ पाओगे। अगर आप वीडियो को ध्यान से देखते हो तो आप हंड्रेड परसेंट दोस्तों ये ट्रिक जान पाओगे और आप भी अपने एक जी बी डाटा को मतलब पूरे दिन तक यूज कर पाओगे। अब सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैं एक ऑप्शन बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट का जो पेज होता है वो ओपन हो जाएगा। अब यहीं पर दोस्त, दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा SIM card and mobile network, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है, यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा हॉटस्पॉट एंड थ्रेटरिंग का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखना है कि आपका जो हॉटस्पॉट है वो दोस्तों ऑन तो नहीं है। अगर आपका ऑन होगा तो दोस्तों आपका इसी वजह से जो इंटरनेट डाटा होता है वो जल्दी ख़त्म हो जाता है। दोस्तों जैसे आपके घर में फैमिली वगैरह होते हैं और वहाँ पे दोस्तों आपका जो मोबाइल का हॉटस्पॉट होता है उसको ऑन करके और अपने मोबाइल में डाटा यूज करते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसको देख लेना है, अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है, अगर आप ये जो हॉटस्पॉट होता है इसको ऑन है अगर आपके फ़ोन में तो इसको क्या करना है, आपको ऑफ कर देना है। यहाँ से दोस्तों मैंने ऑन ऑफ कर दिया है। तो दोस्तों पहला सेटिंग ये करना है, हॉटस्पॉट अगर आपका ऑन है आप आपके मोबाइल के अंदर तो दोस्तों सबसे पहले इसको आपको ऑफ कर देना है। अब यहाँ से आपको बैक चले आना है। अब मैं दोस्तों आपको एक ऑप्शन और बताऊंगा। यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है डाटा यूजेज इतना लिखकर आपको सर्च कर देना है। अब सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको no carrier data usage call option देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे एप्ली हमारे फ़ोन के अंदर कि, कितना डाटा कौन एप्लीकेशन यूज कर रहा है। तो दोस्तों आप उस एप्लीकेशन को डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्रोम यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, स्नैपचैट और इमेज सर्च मैन। यहाँ पे दोस्तों जो आप एप्लीकेशन यूज करते हैं दोस्तों उसको आप यहाँ पे रखिए, नहीं तो आप अपने मोबाइल से डिलीट कर दीजिए। इसी से दोस्तों आपका जो डाटा है बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है। दोस्तों मंथली में इतना डाटा यूज होता है दोस्तों, यहाँ पे आपने इतना यूज किया और दोस्तों डे बाई डे यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कितना डाटा हमारा यहाँ पे यूज कर रहा यूज हो रहा है, फ़ोन के अंदर एप्लीकेशन यूज कर रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ से जो भी एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो उसी एप्लीकेशन को रखिए, नहीं तो आप डिलीट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे दोस्तों आपको बैक आ जाना है। तो दोस्तों मैंने आज की इस वीडियो में दो सेटिंग बताया है जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने एक जी बी डाटा इंटरनेट को पूरे दिन तक चला चला सकते हैं, यूज कर सकते हैं। लेकिन आप इस दोनों सेटिंग को ऑन कर देना है, तभी दोस्तों आप अपने फ़ोन के अंदर इंटरनेट एक जी बी डाटा पूरा दिन चला पाओगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो काफ़ी यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और Hindi tech masala YouTube channel पर नए हो तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर देना। जब तक के लिए अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।